दोस्तों, अगर आप Groww app के अंदर एक नया अकाउंट बनाना चाहते हैं, Groww demat account अगर आपको खुलवाना है, तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से मैंने Groww app account बनाया है, KYC की है, इसके अंदर कौन कौन से डॉक्यूमेंट मुझे लगे हैं। अगर आपको भी Groww का डीमेट अकाउंट ओपन करना है तो मैं आज की वीडियो कंप्लीट जानकारी आज की वीडियो में आपको देने वाला हूं। सबसे पहले आप Groww app डाउनलोड करेंगे, जिसके लिए आपको comment सेक्शन या डिस्क्रिप्शन में इसका रेफरल लिंक मिलेगा। आप इसे प्ले स्टोर से भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ से आपको फर्स्ट टाइम रिवार्ड भी मिल सकता है इंस्टॉल करने पे। तो मर्जी आपकी, जैसे चाहे अपने मोबाइल में Groww app को इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन कीजिए। यहाँ पर कंटिन्यू विद गूगल गूगल के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। यहाँ से अपना कोई भी ईमेल एड्रेस जो भी आपको इससे लिंक करना हो वो यहाँ से सेलेक्ट कीजिएगा, उस पर टैप कीजिएगा। यहाँ पर यहाँ पर अपना एक मोबाइल नंबर डालिएगा। उसके बाद नीचे सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। आपके नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पर डालिएगा, फिर वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर अपना पैन कार्ड नंबर डालिएगा। जो ना पैन कार्ड नंबर यहाँ पर आप डालेंगे उसका नाम हाथों हाथ ही आपको स्क्रीन पे शो हो जाएगा। अगर आपका नाम सही आ रहा है तो कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करिएगा। अब यहाँ से अपना जेंडर सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद बताइएगा कि आप सिंगल हैं या शादीशुदा हैं। यहाँ से अपना ऑक्यूपेशन यानी कि व्यवसाय कि आप क्या करते हैं, स्टूडेंट हैं, बिजनेसमैन हैं या जो भी हैं, वहाँ यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी एनुअल इनकम के बारे में बताना होगा कि आप कितना कमाते हैं। अब आपके सामने आ जाएगा ट्रेडिंग एक्सपीरियंस के बारे में बताने का। तो यहाँ पर अगर जितने साल का भी आपको एक्सपीरियंस है तो वो यहाँ पर शेयर कर देंगे। अगर आप फर्स्ट टाइम इसे इंस्टॉल कर रहे हैं, फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस आपको नहीं है, तो नो एक्सपीरियंस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ से प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब आपको छोटी सी KYC करनी होगी, जिसके लिए आप अपने पेरेंट्स का नाम डालेंगे। पेरेंट्स का नाम बिल्कुल सेम सेम डालिएगा जो आपके डॉक्यूमेंट पे हो। जैसे कि ऊपर आप अपनी मदर का नाम डालेंगे, नीचे आप अपने फादर का नाम डालेंगे, फिर नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब आपको अपनी बैंक डिटेल को वेरीफाई कराना होगा, तो आप दो तरीके से इसे वेरीफाई करा सकते हैं। सबसे पहला है कि आप अपने किसी भी यूपीआई प्लेटफॉर्म के माध्यम से इसे वेरीफाई करा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपके वेरीफाई यानी कि गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम वगैरह जो भी आपके मोबाइल में इंस्टॉल होगा यूपीआई ऐप, उसे ये वेरीफाई कर लेगा और उससे बहुत आसानी से बैंक वेरीफाई हो जाता है। आपको आईएफएससी कोड, अकाउंट वगैरह नंबर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आपने यूपीआई यानी कि गूगल पे, फ़ोन पे वगैरह का अकाउंट अभी तक नहीं बना रखा है तो सबसे पहले वो अकाउंट बना लीजिएगा। मैं उसका ये किस तरीके से अकाउंट बनाते हैं, फर्स्ट टाइम में ट्रांजैक्शन किस तरीके से करते हैं, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से वो अकाउंट भी बना लीजिएगा। और अकाउंट बनाने के बाद आप यहाँ पर वेरीफाई यूजिंग यूपीआई के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ से वो ऐप सेलेक्ट कीजिएगा जिस पे आपने अकाउंट बना रखा है। फ़ोन पे मैं, मेरे पास फ़ोन पे है तो मैं फ़ोन पे के ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। मेरा फ़ोन पे ऐप खुल जाएगा। वहाँ पर आपको दिखाएगा कि एक रुपये की पेमेंट आप कीजिए। जो भी आपका बैंक अकाउंट हो वो बैंक अकाउंट लिंक हुआ होता है फ़ोन पे के अंदर, तो उससे आप एक रुपये की वेरीफाई यानी कि पेमेंट कर दीजिएगा। आपकी बैंक डिटेल वेरीफाई यानी कि फैच होंगी और इस तरीके से आपका बैंक वेरिफिकेशन सक्सेसफुली हो जाएगा। अगर आपका बैंक पेमेंट की KYC करनी होगी तो KYC करने के लिए नीचे आप यहाँ पर प्रोसीड टू KYC के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, ऑथेंटिकेट आधार के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ आप आ गए हैं डिजी लॉकर की वेबसाइट पे, जहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर डालना होगा। ध्यान रखिएगा कि आपके आधार कार्ड के अंदर आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, क्योंकि उस पर एक ओटीपी आता है जब ये वेरिफिकेशन सक्सेसफुल होता है। तो यहाँ पर आधार कार्ड नंबर डालेंगे, नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जो ओटीपी आपके आधार कार्ड के अंदर आया है वो यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद कंटिन्यू का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। डिजी लॉकर के साथ वेरिफिकेशन हो जाने के बाद अब आप यहाँ पर नेक्स्ट पेज पर, ये इस वाले पेज पर आ जाएंगे, जहाँ पर आपको अब अपनी कोई भी फ़ोटो अपलोड करना होगा, जिसके लिए यहाँ पर कैमरे का ऑप्शन आ रहा है, जो आपकी सेल्फी वगैरह वहाँ पर खुल जाएगी। आप जैसे ही इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको अपना साफ़ सुथरा सा एक फ़ोटो कैप्चर करना होगा, वाइट बैकग्राउंड पीछे होना चाहिए। उसके बाद जब आपका फ़ोटो कैप्चर हो जाए तो अब आपको अपना सिग्नेचर वेरिफिकेशन करना होगा। सिग्नेचर वेरिफिकेशन करने के लिए आप जैसा आपका पैन कार्ड पर नाम लिखा हुआ हो, जैसे आपने पैन कार्ड पर सिग्नेचर किए हों, वैसे ही यहाँ पर सिग्नेचर के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा और अपना कोई सा भी सिग्नेचर वगैरह कर दीजिएगा और अपलोड कर दीजिएगा। अब यहाँ पर आपकी नॉमिनी डिटेल वगैरह डालने का ऑप्शन आ जाएगा। आपसे पूछेगा कि आप नॉमिनी वगैरह ऐड करना चाहते हैं या नहीं, तो आप यहाँ पर येस नॉमिनी प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करके अपने नॉमिनी की डिटेल वगैरह भर लीजिएगा अगर आपको भरनी होगी। मुझे अभी फ़िलहाल भरनी नहीं है तो मैं नो स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करके आगे बढ़ूंगा। अब आपको आधार से ई साइन करना होगा, यानी कि आधार कार्ड का वेरिफिकेशन कराना होगा ओटीपी के माध्यम से। तो नीचे आपको यहाँ पर proceed with Aadhaar e sign का ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। यहाँ proceed e proceed to e sign के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ नीचे साइन नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप इस वाले पेज पे लैंड हो जाएंगे, जहाँ पर आपको यहाँ पर सबसे ऊपर टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना होगा। उसके बाद यहाँ पर पूरा का पूरा अपना आधार कार्ड नंबर डाल देना होगा। यहाँ पर आप सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आपके आधार कार्ड के अंदर जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जनरेट हो जाएगा और वो ओटीपी आप वहाँ पर डालेंगे। डालते ही आपका ई साइन सक्सेसफुली हो जाएगा। या जिस तरीके से मेरा यहाँ पर हो गया है। दो से तीन होने के बाद आपकी एप्लीकेशन यानी कि Groww app की टीम के पास चली जाती है, जो आपके डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन करते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर Groww app के अंदर आपका साइन अप तो हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर इस तरीके से आएगा अकाउंट एक्टिविकेशन इन प्रोग्रेस। जी हाँ, आपको दो दिन का इंतज़ार आपको करना पड़ेगा, क्योंकि ये दो दिन के अंदर आपके डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन वगैरह करते हैं। अगर सब कुछ सही रहा तो आपका Groww app का अकाउंट की आईडी और पासवर्ड और क्लाइंट आईडी वगैरह आपकी ईमेल एड्रेस पर सेंड कर दी जाएगी। अब मैं आपको लॉगिन करने का प्रोसेस भी बता देता हूँ। दो तीन दिन के बाद जब आपका अकाउंट खुल जाए तो आप दोबारा से Groww app को ओपन करेंगे, फिर कंटिन्यू विद गूगल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ से वो अपना ईमेल एड्रेस सेलेक्ट करेंगे जो आपने Groww app से लिंक किया था या आपने इससे जिससे अकाउंट बनाया था। जैसे ही उस पर आप टैप करेंगे आपको यहाँ पर एक एम पिन बनाने को कहा जाएगा, यानी कि चार नंबरों का एक सिक्योरिटी पिन बनाने को कहा जाएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर बना लिया था, मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग उस टाइम नहीं कर पाया। तो यहाँ पर आप अपना कोई भी चार नंबरों का पिन बना लीजिएगा स्ट्रॉन्ग सा। फिर जब ये जो पिन आप बना लेंगे तो अब आपको पिन डालने का ऑप्शन आएगा, तो आप पिन डालेंगे।
पिन डालते ही आपका Groww app इस तरीके से ओपन हो जाएगा, जहां पर अब आप इसके अंदर इन्वेस्टिंग कर सकते हैं, ट्रेडिंग कर सकते हैं, जो आपको करना है वो यहाँ से आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर अपना फर्स्ट शेयर ज़रूर खरीदेंगे, यानी कि फ़र्स्ट ट्रांजैक्शन ज़रूर करेंगे, जिससे आपका Groww app एक्टिवेट हो जाए और कभी भी बंद ना हो। तो इसके लिए आप यहाँ से कोई सा भी यानी कि कोई सा भी स्टॉक बाई कर लेंगे। जैसे कि मैं ये वाला स्टॉक पे क्लिक करता हूँ, यहाँ से बाई के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पर इसकी अमाउंट डालता हूँ कि मुझे कितने चाहिए। उसके बाद यहाँ पर बाय now के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। तो इस तरीके से आप भी यहाँ फर्स्ट यानी कि शेयर ज़रूर बाय कर लीजिएगा, यानी कि एक स्टॉक एक ट्रेडिंग वगैरह ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाए। तो इस तरीके से आप Groww app को घर बैठे अपने अकाउंट को एक्टिवेट कर सकते हैं, इसे ओपन कर सकते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से ओपन करना है, किस तरीके से केवाईसी करनी है। अगर आपको कहीं दिक्कत हो रही है तो आप comment सेक्शन में लिख दीजिएगा, मैं उसके जवाब देने की कोशिश करूँगा। वीडियो को जाते जाते लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा।